जो मोदी जी की हाँ में हाँ मिलाए उनका काला चिट्ठा सफेद हो जाता है, जो हाँ ना मिलाए वो जेल चला जाता है। 31 जनवरी का वो शाम देश याद रखेगा जब एक आदिवासी मुख्यमंत्री को ईडी गिरफ्तार करती है। आखिर डील क्या रही जिसे hemant soren ने ठुकरा दिया था? एक तरफ जो है कि ईडी दबिश डाल रही थी, एक तरफ डील चल रही थी। और एक नहीं दोस्तों, मोदी जी के दो दो डील को ना सोरेन ने नकार दिया, फेल साबित कर दिया। ऐसे में hemant soren की गिरफ्तारी करके मोदी जी बुरी तरह से फंस गए हैं। झारखंड के विधायकों के लिए मोदी शाह की वो डील क्या रही, डील नंबर वन। सोरेन के लिए क्या डील रही जो दो नंबर डील कहा जा रहा है? और जिस जमीन घोटाले में सोरेन आज जेल गए हैं, उस घोटाले में आखिर कितनी सच्चाई है? आरोपी को सरकारी गवाह बना करके किस तरह से सोरेन को जेल में डाला गया? क्या ये केस वाकई कोर्ट में टिक पाएगा? बताएंगे आपको इस वीडियो में विस्तार से, तो अंत तक बने रहें। नमस्कार, स्वागत है आपका देशनीति पर।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
क्या हमारा देश, हमारा लोकतंत्र अब डील से चलेगा? जो मोदी की डील में साइन कर दे उनकी फाइलें बंद हो जाती है, जो साइन ना करे, नो कह दे, उनकी तो धुलाई शुरू होती है। दोस्तों, आपने देखा किस तरह से मनीष सिसोदिया की घेराबंदी हुई, फिर संजय सिंह की घेराबंदी हुई। ईडी का मामला था, supreme court, Rouse Avenue court ने कुछ नहीं कर पाया। ईडी के पास है ही इतनी शक्तियां कि ईडी कहीं पर भी कुछ भी किसी के साथ भी कर सकती है। मोदी जी ने ईडी को इसी तरह से तो बनाया। दोस्तों, ईडी क्या करती है? पहले एक किसी को मुलजिम बनाती है, आरोपी बनाती है, फिर उसे ही सरकारी गवाह बना देती है। फिर वो जिस भी नेता का नाम लेगा, ईडी उसे उसके बिना जांच करे ही उसे उठा लेगी। या शायद सरकारी गवाह को ईडी खुद नाम सजेस्ट करती है कि जिसका नाम का ऑर्डर जो है ऊपर से आता है उसका नाम ले लो। यही आरोप ईडी पर विपक्ष लगाता है। hemant soren पर जिस जमीन घोटाले का आरोप है उसमें भी यही हुआ। आरोपी को सरकारी गवाह बना करके सोरेन की गिरफ्तारी हुई, लेकिन गिरफ्तारी की प्लानिंग नहीं थी, सोरेन पर दबाव बनाने का प्लान था। अब उस दो डील के बारे में मैं आपको बताऊंगी जिसके जरिए यह कोशिश की जा रही थी कि सोरेन कांग्रेस का साथ छोड़े। इन आंकड़ों को देखिए दोस्तों, सबसे पहले आप आंकड़ों को देखिए तभी आपको डील जो है वो समझ आएगी, डील क्या रही।
दोस्तों, अभी जो झारखंड में सरकार है वो देखा जाए तो जेएमएम जो कि मुक्ति मोर्चा है, झारखंड मुक्ति मोर्चा, उनके पास उनतीस विधायक हैं, उनतीस सीटें हैं। कांग्रेस के पास 16 विधायक हैं, कम्युनिस्ट पार्टी के पास एक विधायक है और आरजेडी के पास एक विधायक है। यानी जेएमएम और कांग्रेस ने मिलकर के यहां पर सरकार बनाई है। कुल सीटें जो हैं इंडिया गठबंधन का अगर देखा जाए तो 48 सीटें हैं। वहीं पर अगर विपक्ष की बात करें तो विपक्ष में भारतीय जनता पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी के पास 25 विधायक है, 25 सीटें हैं। एजेएसयू के पास तीन, एनसीपी के पास एपी जो है वो उनके पास एक और आईएनडी के पास तीन सीटें, ये सारे अन्य हैं। कुल मिलाकर के देखा जाए तो bjp के खाते में 25 सीटें, जेएमएम और जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उनका मिलाकर के उनतीस प्लस सोलह सीटें हैं। ये जो उनतीस के नीचे जो 16 सीटें हैं ना कांग्रेस के खाते में, इस 16 सीटों पर इन 16 विधायकों के साथ खेल करने की कोशिश की गई थी। डील नंबर वन अगस्त 2022 का मामला है। भाजपा झारखंड कांग्रेस को पूरी तरह से तोड़ने की कोशिश में लगी हुई थी। कांग्रेस के तीन विधायकों पर यह जिम्मेदारी दी गई थी कि गठबंधन में फूट डाले। ये 16 विधायक जो है उनमें से तीन विधायकों पर जिम्मेदारी दी गई कि बाकी के जो तेरह विधायक हैं उन्हें अब अलग थलग करने की कोशिश करें। कांग्रेस के बाकी विधायकों को अलग करना जो है वो रहा मकसद। इन 16 विधायकों को जेएमएम से अलग करने के लिए कहा गया। डील कोलकाता या गुवाहाटी में हुई और फिर तीन कांग्रेसी विधायक उनचास लाख कैश के साथ पकड़े जाते हैं। खबर देखिए दोस्तों आपके स्क्रीन पर। नकदी के साथ यानी कैश के साथ पकड़े जाने से पहले झारखंड कांग्रेस के विधायकों ने कोलकाता के होटल में 50 मिनट बिताए। झारखंड के जिन तीन कांग्रेस विधायकों को बंगाल पुलिस ने उनचास लाख 49 लाख रुपए के साथ जो कैश के साथ गिरफ्तार किया है, उन्होंने कोलकाता के एक होटल में लगभग 50 मिनट बिताए। कहा जाता रहा 2022 में कि या तो डील जो है कांग्रेस को तोड़ने की, जेएमएम से अलग करने की, झारखंड सरकार को गिराने की जो साजिश रची जा रही थी वो पहला डील रहा और पहली पहली डील थी वो, और उसमें जो है ये डील जो है या तो गुवाहाटी में हुई या फिर कोलकाता में। लेकिन सोरेन को ना इस डील के बारे में पहले से ही पता चल गया था। इन मौके पर उन्होंने पुलिस को, कोलकाता पुलिस को जानकारी दी और बाकी काम कोलकाता पुलिस करती है। यानी सोरेन ने मोदी जी की जो फर्स्ट डील रही उसे सक्सेस होने नहीं दिया, उसे फेल साबित कर दिया।
फिर धीरे धीरे ईडी सीधा hemant soren को लपेटे में लेने की कोशिश में लग जाती है। बहुत पुराना मामला है, इसमें कई लोगों के नाम सामने आए थे कि एक ने जमीन खरीदी, दूसरे को बेच दिया, फिर दूसरे ने खरीद कर तीसरे को बेच दिया, फिर ये प्रोसेस चलता रहा। और इस बीच झारखंड के आईएएस अफसर का नाम सामने आया, छवि रंजन, जिन्हें ईडी पूछताछ के लिए बुलाती है। वो आरोपी के तौर पर बुलाया जाता है उन्हें। बाद में वो आरोपी जो है आईएएस अधिकारी को सरकारी गवाह बना दिया जाता है और ईडी पूरे केस को hemant soren पर डाल देती है। लेकिन इस आईएएस ऑफिसर को सरकारी गवाह 2023 में बनाया गया था, जबकि यह मामला बहुत पुराना है, फर्स्ट डील फेल साबित होने के बाद। दोस्तों, चाहे गोदी मीडिया आपको कुछ भी दिखाए, हकीकत यह है कि ईडी के पास कोई सबूत नहीं है सिवाय आरोपी बने आईएएस अफसर अब सरकारी गवाह बन गए hemant soren के खिलाफ हो। लेकिन इस पर hemant soren का क्या कहना है, आप खुद ही एक बार सुन लीजिए। ये वीडियो गिरफ्तारी से पहले की है जो उन्होंने रिकॉर्ड करके रखी थी और बाद में सीएम आवास की ओर से, सीएमओ ऑफिस से इसे जो है, आ, दिया गया सोशल मीडिया पर। सबसे पहले hemant soren ने घोटालों पर क्या कुछ कहा है उसे आप एक बार सुन लीजिए।
मुझ पर साढ़े आठ एकड़ जमीन, अ, का मालिक होने का इनका दावा है और भुइयारी जमीन किया, जो जमीन कभी बिकती ही नहीं और कहीं सबूत नहीं मिला। दिल्ली में भी इन लोगों ने छापे मारकर हमारी जो छवि खराब करने की कोशिश की और आज अंतोगत्वा ये सुनियोजित तरीके से दिन भर ये योजनाबद्ध तरीके से आए, समय काटे और उनको पता है कि शाम के वक्त कोर्ट कचहरी बंद हो जाता है।
मोदी के आगे नहीं झुका तो उनकी गिरफ्तारी हो गई। दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है, इसीलिए विपक्ष ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था कि ईडी की जो जांच पड़ताल बदले की कार्रवाई की तरह होती है ना, इस पर रोक लगाने की जरूरत है। सुप्रीम कोर्ट में यह आर्जी दाखिल की गई थी विपक्ष द्वारा, विपक्ष के सभी नेताओं द्वारा कि ईडी पर ना अब शिकंजा कसने की जरूरत है। सुप्रीम कोर्ट के जो वरिष्ठ वकील, वरिष्ठ जज रहे, अम, जस्टिस संजय किसान कौल ने कहा था, या साथ ही साथ और भी जजेस ने ईडी पर यह टिप्पणी की थी कि ईडी को बदले की कार्रवाई नहीं करनी चाहिए और लगातार ईडी की पारदर्शिता पर सुप्रीम कोर्ट ने भी कई मर्तबा सवाल उठाया है। लेकिन जब विपक्ष ने यह मामला सुप्रीम कोर्ट के पास लेकर के गया कि अब ईडी पर शिकंजा कसने की जरूरत है, क्योंकि ईडी के शिकंजे में कभी सत्ता पक्ष के नेता लोग होते ही नहीं है, सिर्फ विपक्ष को खत्म करने की, सरकार तोड़ने की कोशिश में जो है ईडी का इस्तेमाल हो रहा है, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने नकार दिया। दोस्तों, आज अगर सोरेन ना इस डील में साइन कर देते, ये जो डील, सेकंड डील जो उनके सामने रखा गया था कि वो इंडिया अलायंस को तोड़ करके वापस आ जाए, भारतीय जनता पार्टी के साथ सरकार बनाए, उस डील में ना साइन करने से hemant soren ने ना कर दिया। अगर वो साइन कर देते ना तो वो भी नारायण राणे, अजीत पवार, शुभेंदु अधिकारी की तरह वॉशिंग मशीन में धुल जाते और ये जो सारा जमीन घोटाला था ना वो यूं खत्म हो जाता। लेकिन hemant soren ने साफ कह दिया कि मैं शिबू सोरेन का बेटा हूं, मैं झुकने वालों में से नहीं हूं। और साथ ही साथ उन्होंने चंपई जो सोरेन हैं उन्हें नए मुख्यमंत्री के तौर पर अपॉइंट करके वो गए, क्योंकि उन्हें मालूम था, जैसे मैंने आपको कल के वीडियो में भी बताया, उन्हें पहले से मालूम था कि उनकी गिरफ्तारी हो सकती है, क्योंकि वजह यह भी है उनकी गिरफ्तारी होगी क्योंकि वो नरेंद्र मोदी के आगे, ईडी के आगे और साथ ही साथ शाह के आगे, bjp के आगे नहीं झुके थे। और किस तरह से पहले कांग्रेस के विधायकों को जेएमएम से अलग करने की कोशिश की गई, फिर hemant soren को कांग्रेस से, इंडिया अलायंस से अलग करने की कोशिश की गई और आखिर जब ये कुछ भी नहीं हुआ तब हमने देखा कि लोकतंत्र में सिर्फ बदले की कार्रवाई, लोकतंत्र जो है वो अब डील के जरिए सरकार जो है अब किसके साथ किसकी कितनी अच्छी डील हो रही है उसके बलबूते पर चलती हुई सरकार नजर आ रही है। तो देश का लोकतंत्र जो है वो पूरी तरह से खत्म होता हुआ दिख रहा है। लेकिन मोदी जी को, bjp को ये याद रखने की जरूरत भी है कि देश की जनता ना सब कुछ समझती है। उन्हें समझ आता है कि आखिर ये बदले की कार्रवाई है या वाकई ये संजय सिंह, हेमंत सोरेन, मनीष सिसोदिया, ये सब के सब जो मैंने आपसे कहा था, ये सारे लोग जेल से चुनाव लड़ने वाले हैं और इनका जेल से चुनाव लड़ना कहीं मोदी जी को महंगा तो नहीं पड़ जाएगा, कहीं ये लोग भगत सिंह साबित तो नहीं हो जाएंगे। ये डर मोदी जी को कहीं ना कहीं सताएगा जरूर। चुनाव आने का बस वक्त है। इस पूरे विषय पर आपकी राय क्या है? मोदी जी ने जिस तरह से दो डील्स करने की कोशिश की थी जिसमें वो पूरी तरह से फेल साबित हुई और जिसके बाद hemant soren की गिरफ्तारी होती है, इस पूरे क्रोनोलॉजी को आप किस तरह से आंकते हैं? बाकी दोस्तों, देश के तमाम खबरों को, खासकर राजनेताओं से जुड़े खबरों को हम जिस तरीके से आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, जिस पूरे पड़ताल के साथ हम खबरों को आपके आगे पेश करते हैं, उस पर आपकी राय भी हमारे साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, Twitter और Facebook पर देशनीति को फॉलो जरूर करना। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।